अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम अपने फोर्थ सितंबर के Mdcat को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the earth rotates 360 degree about its axis in about 24 hours, by how much degree will it rotate in 2 hours. की जो अर्थ है अपनी कंप्लीट, अपनी एक रोटेशन को कंप्लीट करती है 24 आवर्स में, और एक रोटेशन में आपको पता है हमारी एक रेवोल्यूशन 360 डिग्री के इक्वल होती है। वो कहता है कि 2 आवर्स के अंदर वो कितने डिग्री जो है उसको कवर करेगी। Rotation of earth in 24 hour हमारे पास 360 डिग्री है। अगर हम rotation of earth in 1 hour find करें तो हमारे पास क्या आएगा, two, three sixty divided by twenty four, three sixty divided by twenty four हमारे पास क्या आ जाएगा, 15 डिग्री, यानी कि एक आवर के अंदर अर्थ जो है वो 15 डिग्री कवर कर रही है। तो 2 आवर के अंदर वो कितना कवर करेगी, 30 degree. Right option is beta. Next question हमारे पास है, self repairing phenomena does not occur in के सेल्फ रिपेयरिंग फिनोमिना किसमें नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट या सेल मेम्ब्रेन। आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट जो हैं वो सेल्फ रेप्लिकेटिंग ऑर्गेनेल्स हैं, इनके अंदर अपनी प्रोटीन, अपना डीएनए होता है, वो खुद अपने आप की मेंटेनेंस करती हैं। लेकिन जो हमारे पास सेल मेम्ब्रेन होती है वो खुद को मेंटेन नहीं कर सकती। और दूसरी चीज़ हमने ये पढ़ी थी कि जब भी किसी, अ, ऑर्गेनिजम्स की सेल मेम्ब्रेन डैमेज हो जाती है तो उसकी डेथ हो जाती है, इसकी, इसकी रिपेयरिंग नहीं होती। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है, when protein is heated its dash structure is destroyed, कि जब हम प्रोटीन को हीट करेंगे तो उसका कौन सा स्ट्रक्चर हमारे पास जो है वो तबाह हो जाएगा। आज अब जब आप अपनी प्रोटीन को हीट करते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर के अंदर आपके पास पेप्टाइड बॉन्ड्स होते हैं जो विद इन द प्रोटीन होते हैं, यानी वो इंट्रामोल-, इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस होती हैं। और जो हमारे पास बाकी सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी में हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, डाइसल्फाइड ब्रिजेस होते हैं, वो सब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होती हैं। जब हम लोग हीट प्रोवाइड करते हैं तो हमारे पास जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होती हैं वो ब्रेक कर जाती हैं, यानी उसका सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी तीनों स्ट्रक्चर जो हैं वो डिस्टर्ब हो सकते हैं, लेकिन जो हमारा प्राइमरी स्ट्रक्चर होगा वो डिस्ट्रॉय नहीं होगा। यहाँ पे हमारे पास सेकेंडरी, टर्शरी और क्वाटरनरी की ऑप्शन दी हुई है, तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा, डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, alkyl halide undergo addition, oxy, nucleophilic substitution या इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। अल्काइल हेलाइड्स में आपके पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होती है। मैंने अपनी एक वीडियो में आपको सब कंपाउंड्स का बताया था कि हमारे पास जो अल्केन्स होते हैं उनमें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन होती है, अल्कीन्स में हमारे पास इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होती है, अल्काइल हेलाइड में हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होती है, बेंजीन में हमारे अंदर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होती है, एल्डिहाइड और कीटोन में हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होते हैं, और जो हमारे पास अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं उनमें हमारे पास डिपेंड करता है कि कौन सा बॉन्ड ब्रेक कर रहा है, सी ओ बॉन्ड ब्रेक कर रहा है या हमारा ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक कर रहा है। यहाँ पे उसने हमसे अल्काइल हेलाइड का पूछा है, तो अल्काइल हेलाइड में हमारे पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होते हैं। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है, the term chromosome was coined by, कि क्रोमोसोम की जो टर्म थी वो किसने यूज़ की थी। हमारे जो क्रोमोसोम थे उनको डिस्कवर करने वाला हॉफमिस्टर था, स्टडी उसको स्ट्रेसबर्गर ने किया था और इनको नाम जो था वो वॉल्डेयर ने दिया था, यानी राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगी, चार्ली।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, in males the gene for colour blindness is located. उनके मेल के अंदर कलर ब्लाइंडनेस की जो जीन है वो कहाँ पे होगी? कलर ब्लाइंडनेस आपको पता है कि हमारी एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, तो इसकी जीन हमारे पास एक्स क्रोमोसोम के ऊपर ही होगी। Right option is alpha. Next question हमारे पास है, who propose the chromosomal theory of inheritance के क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस किसने दी थी? वॉल्टर सटन और थियोडर बोवरी जो है इन्होंने हमारी क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दी थी। आपकी बुक लाइन है, राइट ऑप्शन इज डेल्टा, यानी both alpha and beta. Next question हमारे पास है, which of the following is known as sex linked disease. हमारे अंदर दो तरह की डिजीज होती हैं, एक ऑटोसोमल और एक सेक्स लिंक्ड। हमारे पास जो ल्यूकीमिया, अल्जाइमर आपको पता है कि आपकी मेंटल डिसऑर्डर होता है, ल्यूकीमिया जो होता है आपका ब्लड डिसऑर्डर है। उसके बाद जो कलर ब्लाइंडनेस आपकी है वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, ये सेक्स लिंक्ड डिजीज़ है। तो राइट ऑप्शन क्या चाहिए हमारे पास? डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, how many sex chromosomes are present in human. Human के अंदर सेक्स क्रोमोसोम कितने होते हैं? आपको पता है कि ह्यूमन के अंदर 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 पेयर्स होते हैं। उनमें से आपके पास 22 पेयर्स होते हैं वो ऑटोसोम के होते हैं और हमारे पास एक पेयर जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम का होता है। हमारे पास 1 पेयर ऑफ सेक्स क्रोमोसोम होता है, या अगर नंबर पूछे तो 2 क्रोमोसोम और एक pair. Right option is alpha. Next question हमारे पास है, which of the following is true about ends of chromosome. के क्रोमोसोम के एंड्स के बारे में कौन सी बात ठीक है? क्रोमोसोम के एंड्स को हम लोग टीलोमियर कहते हैं। टीलोमियर आपके पास non sticky ends of chromosome होते हैं जो दूसरे क्रोमोसोम्स के साथ फ्यूज नहीं होते। ये हमारे पास ऑप्शन, इसका राइट ऑप्शन हमारे पास बीटा है। इसके अलावा सेंट्रोमियर आपको प-, आपको पता है कि जो क्रोमोसोम का सेंट्रल कंस्ट्रिक्टेड रीजन होता है उसे हम लोग सेंट्रोमियर कहते हैं। इसके अलावा काइनेटोकोर प्रोटीन भी उसके ऊपर प्रेजेंट होती है। सेटेलाइट आप किसे कहते हैं कि हेट्रो हेट्रोक्रोमेटिन के अंदर जो आपके पास डीएनए सीक्वेंस होता है उसे हम लोग सैटेलाइट डीएनए कहते हैं। यहाँ पे हमारे पास एंड्स के बारे में पूछा हुआ है तो राइट ऑप्शन क्या होगी? बीटा, यानी टीलोमियर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, who was first to observe the chromosome. के क्रोमोसोम को सबसे पहले किसने ऑब्जर्व किया था? आपकी बुक लाइन है कि फ्लेमिंग ने 1882 में क्रोमोसोम को सबसे पहले ऑब्जर्व किया था। Right option is alpha. Next question हमारे पास है, which of the following is true about metaphase. के मेटाफेज के बारे में कौन सी बात जो है वो ठीक है? मेटाफेज आपको पता है कि वो फेज होती है जिसमें आपके क्रोमोसोम्स होते हैं वो आपके सेल की, अ, इक्वेटर में आके जो है वो अरेंज हो जाते हैं। सेल डिवीजन स्टार्ट होने से पहले आपका जो डीएनए होता है वो कंडेंस होना स्टार्ट हो जाता है, उसकी कंपैक्टिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है। मेटाफेज के दौरान ये कंपैक्टिंग मैक्सिमम हो जाती है। इसका मतलब ये कि क्रोमोसोम जो होते हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं और थिक हो जाते हैं। तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या होगी? बोथ अल्फा एंड चार्ली, के थिक भी होते हैं और शॉर्ट भी हो जाते हैं।
Next question हमारे पास है, if three ribosomes are attach to single messenger if three ribosomes are attach to single messenger RNA at different points then how many similar protein will be formed. बिल्कुल सिंपल एमसीक्यूज था ये, आपने पोलीसोम का कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है। पोलीसोम में क्या होता है, आपके मैसेंजर आरएनए के साथ बहुत से राइबोसोम जो है वो आके अटैच हो जाते हैं, लेकिन आपकी एक ही प्रोटीन बन रही होती है वहाँ पे। इसने यहाँ पे पूछा आपके पास सिमिलर प्रोटीन, सिमिलर प्रोटीन का वर्ड आप तब यूज़ करेंगे जब दो प्रोटीन बन रही हो, तीन प्रोटीन बन रही हो, वहाँ पे प्रोटीन ही एक बन रही होती है। तो हम लोग यहाँ पे डेल्टा ऑप्शन मार्क करेंगे कि नो सिमिलर प्रोटीन्स के एक जैसी प्रोटीन्स नहीं बन रही होती, वहाँ पे बन ही एक प्रोटीन रही होती है। Right option is delta. Next question हमारे पास है, a fully expressed allele is referred as, के वो एलील जो खुद को कम्प्लीटली एक्सप्रेस करवा दे उसे हम लोग डोमिनेंट कहते हैं। Right option is alpha. Next question हमारे पास है, during the anaphase stage in bone marrow cell each of the chromosome has, के एनाफेज स्टेज में आपके पास क्रोमोसोम के अंदर कितने क्रोमेटिड्स होते हैं। आपको पता है जब मेटाफेज के अंदर क्रोमोसोम सेल के इक्वेटर पे आके खुद को अरेंज करते हैं तो उनके पास दो क्रोमेटिड्स होती हैं। यानी एनाफेज में क्या होता है, आपके जो क्रोमेटिड्स होते हैं वो आप सेपरेट आउट हो सेपरेट हो जाते हैं, यानी काइनेटोकोर से वो ब्रेक होके एक जो हमारा एक क्रोमेटिड राइट साइड पे मूव कर जाता है, एक क्रोमेटिड जो होता है हमारा लेफ्ट साइड पे मूव कर जाता है। तो एक क्रोमोसोम के अंदर हमारे पास उस टाइम एक ही क्रोमेटिड होता है। Right option is alpha. Next question हमारे पास है, which of the following reaction is use to locate position of double bond in a compound, कि आप डबल बॉन्ड की पोजीशन फाइंड करने के लिए कौन सा रिएक्शन यूज़ होता है। अल्कीन्स के रिएक्शन में आपने देखा था कि ओजोनोलाइसिस में लिखा हुआ है कि इस ये जो रिएक्शन होता है इससे हम लोग डबल बॉन्ड की जो है पोजीशन को लोकेट करते हैं। Right option is beta. Next question हमारे पास है, when fertilization is done then ovum produces, इसके फर्टिलाइजेशन के बाद जो हमारे पास ओवम आता है वो हेप्लॉइड होता है, डिप्लॉइड होता है, या दोनों में से कोई भी हो सकता है। आपको पता है कि हमारा जो सेकेंडरी ओवोसाइट होता है वो हेप्लॉइड होता है और स्पर्म भी हमारे पास होते हैं वो हेप्लॉइड होते हैं। जब स्पर्म आके ओवम के साथ फर्टिलाइज कर जाता है तो एन और एन दोनों मिलके टू एन सेल बना देते हैं, जिसे हम लोग जाइगोट भी कहते हैं। तो हमारे पास वो क्या होगा, diploid. Right option is beta. Next question हमारे पास है, which wave doesn't travel in vacuum, के कौन सी वेव जो है वो वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करती। आपको पता है जो आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं वो वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करती, जबकि जो आपकी ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं वो वैक्यूम में ट्रेवल करती हैं। साउंड वेव हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है तो ये वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करेगा। Right option is alpha. Next question हमारे पास है number of bonds in C two H two, कि हमारे पास इथाइन के अंदर कितने नंबर ऑफ बॉन्ड्स होते हैं। आप इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करें, कार्बन कार्बन के दरमियान जो है ट्रिपल बॉन्ड होगा और दोनों कार्बन एक एक हाइड्रोजन से सिंगल बॉन्ड के साथ अटैच होंगे, तो हमारे पास टोटल बॉन्ड कितने हो जाएंगे, five. Right option is delta. Next question हमारे पास है, body is displaced by two metre, find the work done by thirty newton force. आपको डिस्प्लेसमेंट दी हुई है, फोर्स दी हुई है, आपने वर्क डन फाइंड करना है। वर्क का फॉर्मूला आपको पता है F D, force into displacement thirty into two, हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, fifty joule. Right option is Sorry sixty joule. Right option is alpha. Next question हमारे पास है most of the genetic disorders are caused by, के ज़्यादातर जेनेटिक डिसऑर्डर आपके किस वजह से होते हैं? आपके म्यूटेशन की वजह से होते हैं। आपका ये आपकी बुक लाइन है, right option is alpha. Next question हमारे पास है a person has A blood group, it will not produce. एक पर्सन का जो ब्लड ग्रुप है वो ए है, वो कौन सी एंटीबॉडीज़ नहीं प्रोड्यूस करेगा? एक इंसान का जौन सा ब्लड ग्रुप होता है ना, वो उससे ऑपोजिट एंटीबॉडीज़ को क्रिएट करता है। हमारे पास जिसका ए होगा वो एंटी ए एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस नहीं करेगा, क्योंकि अगर वो एंटी ए एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस करेगा तो उसकी अपनी ही जो ए एंटीजन ए है उसकी डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी, तो वो एंटी ए एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस नहीं करेगा। Right option is alpha. Next question हमारे पास है which of the following is not present in composition of endoplasmic reticulum. Statement को आपने देखना है कि उसने कंपोजिशन का पूछा, उसने सिंथेसिस का नहीं पूछा। प्रोटीन, कोलेस्ट्रॉल, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर सिंथेसाइज तो ज़रूर होता है लेकिन उसकी कंपोजिशन में इंक्लूड नहीं होता। Right option is beta. Next question हमारे पास है बॉम्बे फिनोटाइप। बॉम्बे फिनोटाइप आपने पढ़ा हुआ है, ये क्या है? स्किन कलर फिनोटाइप है, वीट ग्रीन कलर फिनोटाइप है या ब्लड ग्रुप फिनोटाइप है। ये हमारी एक डिजीज़ है जो ब्लड ग्रुप के रिलेटेड है, तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगी? चार्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है dash interact with environment to produce dash. हमारे पास जो जीनोटाइप प्लस इन्वायरमेंट मिल के हमारे फिनोटाइप को बनाते हैं, जैसे आपका स्किन कलर है, एक तो स्किन कलर आपका डिटरमिन करेगी आपकी जीन्स यानी आपके जीनोटाइप में क्या है, दूसरा आपका जो इन्वायरमेंट है वो आपके स्किन कलर को जो है वो डिटरमिन करेगा, यानी जीनोटाइप और इन्वायरमेंट दोनों मिलके फिनोटाइप को कंट्रोल करते हैं। तो हमारे पास राइट ऑप्शन क्या आ जाएगी? बीटा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है बैक्टीरियल सेल लैक्स के बैक्टीरियल सेल में हमारे पास क्या नहीं होता? बैक्टीरियल हम लोग प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल के डिफरेंस में पढ़ते हैं कि हमारे पास बैक्टीरियल जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल नहीं होता। Right option is Charlie. Next question हमारे पास है during which process surface area of cell membrane is increase, के किस प्रोसेस के अंदर आपके सेल मेम्ब्रेन का जो सरफेस एरिया है वो इंक्रीज हो जाता है। एंडोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस, जब आप की एक्सोसाइटोसिस होती है तो आपको पता है कि आपकी जो मेम्ब्रेन होती है वो स्लाइटली बल्ज आउट हो जाती है, वो बाहर की तरफ ऐसे मूव करती है, उसका जो सरफेस एरिया होता है उस टाइम इंक्रीज़ कर जाता है। एक रिसर्च के मुताबिक जो आपका जो सरफेस एरिया होता है वो ऑलमोस्ट वो आपका अबाउट ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर जाता है ड्यूरिंग एक्सोसाइटोसिस। तो राइट ऑप्शन हमारे पास क्या आ जाएगी? डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है work done by spring force के स्प्रिंग फोर्स से होने वाला वर्क हमारे पास क्या होगा? आपने स्प्रिंग फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है F is equal to minus K X, यानी ये फोर्स हमारे पास नेगेटिव होती है तो इसके थ्रू जो हमारे पास वर्क होगा वो भी नेगेटिव होगा। Right option is alpha. इसके बाद कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके ऑप्शन स्टूडेंट्स को याद नहीं थे और कुछ पॉइंट्स हैं जो नीचे हम लोग डिस्कस करते हैं। सैचुरेटेड मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड को हम लोग क्या कहते हैं? फैटी एसिड की डेफिनेशन है। मोलस्क के मोलस्क के अंदर हमारे पास रेस्पिरेटरी पिगमेंट कौन सा होता है? हीमोसियानिन होता है। उसके बाद है कि who publish his papers along with Darwin.
हमारा साइंटिस्ट है ये वेलेस, बुक की लाइन है। उसके बाद आपसे एक्सेलरेशन के रिलेटेड कोई एमसीक्यूज पूछा होता, मे बी उसका यूनिट पूछा हो, उसकी डायरेक्शन पूछी हो, फॉर्मूला पूछा हो, कुछ भी पूछा जा सकता है, स्केलर वेक्टर का पूछा हो, तो आप इसको देख लें अच्छी तरह। उसके अलावा जो आपका केमिस्ट्री का पोर्शन था उसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से ज़्यादा एमसीक्यूज़ थे। एक फिजिक्स का एमसीक्यूज़ था कि नाइन थर्टी डिग्री के अंदर आपके पाई रेडियंस कितने होते हैं। आपको पता है जब आप डिग्री को पाई में कन्वर्ट करते हैं तो उसे पाई ओवर वन एटी पे से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमारे पास यहाँ पे फाइव पाई आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आपको था कि जो PMC है वो कुछ चैप्टर्स को फोकस कर रही है। कल का जो हमारा टेस्ट था उसमें एवोल्यूशन, रिप्रोडक्शन, मसल और मूवमेंट वाले चैप्टर को फोकस किया गया था। ऑलमोस्ट फिफ्टीन टू एटीन एमसीक्यूज जो थे वो इन्हीं चैप्टर में से दिए हुए थे। उम्मीद है आपको आज की डिस्कशन की समझ आ गई होगी। किसी भी एमसीक्यूज में कोई भी इशू है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। अल्लाह हाफिज़।